नमस्कार साथियों, मैं शिवानंद द्विवेदी, एक सामाजिक कार्यकर्ता। हम आपको बता दें कि हम पुनः उसी स्थान पर हैं। जी हाँ, मध्य प्रदेश के जिला रीवा अंतर्गत Tehsil Sirmour, जनपद पंचायत gangev, ग्राम पंचायत सेदहा की ये खरीदी केंद्र, हिनौती समिति जो खरीदी केंद्र है, धान खरीदी केंद्र, उसी के पास स्थित है। Bhamariya नामक स्थान यहाँ पर है। यह उसी अवैध बाड़े की बात है जो यहाँ पर अवैध तरीके से बाड़ा बनाया गया। देख सकते हैं कि आप यहाँ पे लगभग सैकड़ों अवैध रूप से पशु बाड़े में कैद हैं। लगभग नौ बजे का समय हो रहा है। जी हाँ, आज दिनांक अपन देख लें, थोड़ा सा दिनांक देख लें, आज लगभग बाईस, हाँ आज बाईस दिसंबर है और प्रिसाइज टाइम बता रहा है आठ बजकर चालीस मिनट, आठ बजकर चालीस मिनट, बाईस दिसंबर वर्ष दो हज़ार सोलह। कड़ाके की ठंड, पूरी रात ये खुले आसमान में मवेशी यहाँ पे रहे और अभी भी यहाँ पे कैद हैं। हमने अभी थोड़ी देर पहले मॉर्निंग पे आकर के, सुबह आकर के इनका क्लिप बनाया हुआ था, हमारे पास वो मौजूद है। हम दोबारा यहाँ से लौट रहे थे तो हमने सोचा कि देखें ज़रा, शायद सुबह इसको सात बजे के आसपास, सात साढ़े सात बजे तक शायद इसको बाहर कर दिए होंगे लोग, लेकिन बाहर नहीं हुए मवेशी। इसी तरह से ये बांधे रहते हैं दोपहर दो बजे तक, बारह बजे तक, जब जैसी स्थिति रहती है। और फिर यहाँ पे जो Suryapal एक हैं उर्फ वकील करके हिनौती के, वो आकर के इनको फिर ढील देते हैं। जब कभी ढील देते हैं, कभी कभी ये दिन भर बंधे रह जाते हैं। कई बार कई मर्तबा ऐसा आया है कि दो दिन तीन दिन ये मवेशी यहाँ पर बंधे रह गए। जी हाँ, दिवाली के आसपास की ये बात थी। पुनः हम आपको ये पूरा प्रकरण दिखाते हुए, और दुर्भाग्य की बात है, और हम इसको यहीं पे बंद करेंगे, ज़्यादा इसमें समय नहीं लेंगे। और हम आपको बता दें एक बार पुनः कि पूरे रीवा ज़िले में ही यही स्थिति है। जी हाँ, पूरे रीवा ज़िले में लगभग चार पाँच पंचायतों के बीच में इसी तरह से माल मवेशियों को खुले आसमान में रख दिया जाता है, अवैध तरीके से बाड़े में कैद कर दिया जाता है। उसमें से कुछ मर जाते हैं, कुछ जो शेष बचते हैं अपनी किस्मत से तो बचे रह जाते हैं। इनको न चारा, न भूसा, न पानी, और इस खुले आसमान की, जैसे आप देख रहे हैं आसमान जो नीला आसमान है, आज बाईस दिसंबर वर्ष दो हज़ार सोलह का कड़ाके की ठंड का, इसके नीचे ये बैठे हुए थे। थोड़ी धूप हो रही है तो ये खड़े होकर के धूप तापते हुए, देखिए कब तक ये जीवित रहते हैं और कब तक ये धूप ताप सकते हैं। हम इसी के साथ इसको बंद करते हैं। हम आपको बता दें एक बार पुनः, मध्य प्रदेश के जिला रीवा अंतर्गत Tehsil Sirmour, जनपद पंचायत gangev, ग्राम पंचायत सेदहा के Bhamariya नामक स्थान के पास का ये परिदृश्य। इधर पूरा जंगली क्षेत्र है, कांकर पनगड़ी बीट कहलाता है। कांकर पनगड़ी बीट, जी हाँ, sirmour वन परिक्षेत्र के अंतर्गत जिला रीवा में कांकर पनगड़ी बीट का ये एरिया है, जंगली क्षेत्र है। यहाँ पर अवैध तरीके से काफ़ी हद तक लोगों ने कब्जा कर लिया है ज़मीनों में और उसी में खेती बाड़ी करते हैं। काफ़ी लंबे अरसे से चला आ रहा है, चालीस पचास वर्ष पहले से। और आज ये स्थिति हो गई है कि पशुओं को रहने के लिए कहीं चारागाह खत्म हो गए हैं, कहीं जगह नहीं बची है। जंगली पशु भी पा, चारा पानी की तलाश में बाहर आ जाते हैं और इस तरह से उनको दुर्दशा का सामना करना पड़ता है। धन्यवाद।